हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो लेक्चर में। लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट किया था। वहाँ पर हमने सिर्फ एग्रीकल्चर पोर्शन जो है वो डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो सेशन में हम Horticulture पार्ट को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो सेशन को, देखते हैं question number first. What was the total fruit output in financial year 2022-23? वित्त वर्ष 2022-23 में कुल फल उत्पादन कितना था? इस क्वेश्चन में आपसे 2022-23 के लिए टोटल फ्रूट प्रोडक्शन पूछा गया है। तो आपने ये डाटा याद रखना है कि 2022-23 के लिए टोटल फ्रूट प्रोडक्शन कितना था, 8.15 लाख। अब ध्यान से आपने यहाँ पे याद रखना है कि यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर है वो है 2022 और 23, ठीक है। तो इसके लिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है question number two, how much total fruit production was recorded in financial year 2023-24 up to 31 December 2023। वित्त वर्ष 2023-24 में 31 दिसंबर 2023 तक कुल कितना फल उत्पादन दर्ज किया गया है? इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है for the financial year 2023-24। Last question में आपसे 2022-23 का डाटा पूछा गया था, ठीक है। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि 2023 और 24 के लिए टोटल फ्रूट प्रोडक्शन कितना था। तो ये डाटा भी आपने याद रखना है। तो कितना था? 5.84 लाख टन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और 2022-23 के लिए कितना था? 8.15 लाख टन, ठीक है। तो दोनों में आपने कंफ्यूज नहीं होना। अगला है question number three, how many hectares of new space were plan to be put under fruit plants. फलों के पौधों के लिए कितने हेक्टेयर नई जगह लगाने की योजना बनाई गई थी? तो कितना न्यू स्पेस एलोकेट किया गया है फॉर द फ्रूट प्लांट्स? तो इसका राइट आंसर होगा 1224 हेक्टेयर्स, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला है question number four, what was the increase in the area under horticulture crops in Himachal Pradesh from 1950-51 to 2022-23। 1950-51 से 2022-23 तक हिमाचल प्रदेश में बागवानी फसलों के क्षेत्र में कितनी वृद्धि हुई है? इस क्वेश्चन में देखो आपसे क्या पूछा गया है कि 1950-51 से 2022-23 तक Horticulture क्रॉप्स में कितना एरिया इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 2,35,674 हेक्टेयर्स। तो ये डाटा आपने ज़रूर याद रखना है, ठीक है। अगला है question number fifth, what percentage of the total agricultural area does horticulture contribute to in the state. राज्य में कुल कृषि क्षेत्र का कितना प्रतिशत योगदान बागवानी का है? इस क्वेश्चन में देखो आपसे क्या पूछा गया है कि जो टोटल एग्रीकल्चरल एरिया है उसका Horticulture कितना कंट्रीब्यूट करती है। मान के चलो अगर 100% आपका एग्रीकल्चरल एरिया है तो उसमें से जो Horticulture है वो कितना कंट्रीब्यूट कर रही है, तो ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है option number B, 26%। Next question is question number six, what percentage of the total fruit production in Himachal Pradesh during financial year 2022-23 is contributed by apples. वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान हिमाचल प्रदेश में कुल फल उत्पादन में सेब का कितना प्रतिशत योगदान है?
देखो इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, इसमें 2022-23 फाइनेंशियल ईयर के लिए क्या क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि टोटल फ्रूट प्रोडक्शन में जो एप्पल है वो कितना कंट्रीब्यूट करता है, कि एप्पल का जो प्रोडक्शन है टोटल फ्रूट प्रोडक्शन में वो कितना है, ये क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया है। तो एप्पल कितना कंट्रीब्यूट करता है, 82.53%। टोटल फ्रूट प्रोडक्शन में एप्पल कितना करता है, 82.53%। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब कुछ एक फैक्ट्स आपको यहाँ पे पता होने चाहिए, जैसे कि एप्पल की हमने यहाँ पे देख लिया डाटा, ठीक है, और एक डाटा मैं आपके साथ और शेयर कर देता हूँ कि टोटल एरिया का फ्रूट कल्टीवेशन कितना परसेंट है। तो टोटल एरिया का कितना है, 48.92%। यहाँ पर हमने दो डाटा समझे, एक तो टोटल एरिया का फ्रूट कल्टीवेशन कितना है 48.92%, दूसरा पॉइंट हमने यहाँ से जाना कि टोटल फ्रूट प्रोडक्शन का एप्पल कितना प्रोड्यूस करता है, तो 82.53%। अगला है question number 7, What was the decrease in total fruit production in financial year 2023-24 up to 31st December 2023 as compared to financial year 2022-23? वित्त वर्ष 2022-23 की तुलना में वित्त वर्ष 2023-24 में कुल फल उत्पादन में कितनी कमी आई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप तभी कर पाओगे अगर आपके पास दो फाइनेंशियल ईयर का डाटा होगा। तो आपको दो डाटा यहाँ पे याद रखने पड़ेंगे, जैसे फाइनेंशियल ईयर 2022-23, तो फाइनेंशियल ईयर 22-23 में कितना फ्रूट प्रोडक्शन था, 8.5 लाख टन। फर्स्ट क्वेश्चन में ही हमने डिस्कस किया था। And for the financial year 2023-24 के लिए टोटल फ्रूट प्रोडक्शन कितना था, 5.84 लाख टन। तो इन दोनों में अगर आपने कंपैरिजन करना होगा तो आप सिंपली इनको माइनस कर दोगे। तो जब आप इसको माइनस करोगे तो it will comes out 2.31 lakh. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है question number 8, how many farmers benefited from the sub mission of agriculture mechanism SMAM scheme in Himachal Pradesh till 31 December 2023। 31 दिसंबर 2023 तक हिमाचल प्रदेश में उप मिशन ऑफ एग्रीकल्चर मैकेनिज्म योजना से कितने किसानों को लाभ हुआ है? देखो इस क्वेश्चन से हम sub mission of agriculture mechanism की बात करेंगे, जिसे हम शॉर्ट में लिखते हैं SMAM। देखो ये जो मैकेनिज्म है ये फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करता है फार्मर्स को, सो दैट वो नई नई टेक्नोलॉजी की जो इक्विपमेंट्स है उनको वो परचेज कर सके। वहीं अगर बात करें फाइनेंशियल ईयर 2019-20 की, तो इससे जो है कितने रुपए का बेनिफिट देखने को मिला, 20.43 करोड़। देखो इतना डाटा आप याद नहीं कर पाओगे, ठीक है, पर ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछ सकते हैं कि इससे जो है कितने फार्मर्स को यहाँ पर बेनिफिट मिला है। तो कितने फार्मर्स को मिला है, 4547, यानी कि पैंतालीस सैंतालीस आपने याद रखना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है question number 9, how much worth of C grade apple fruit was procured during financial year 2023-24 in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में वित्त वर्ष 2023-24 के दौरान कितने मूल्य के सी ग्रेड सेब फल की खरीद की गई थी? इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2023 और 24 कितने सी ग्रेड एप्पल फ्रूट जो है वो खरीदे गए थे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 63.41 करोड़।
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला है question number 10, how many hectares of area are under protected flower production in Himachal Pradesh till 31 December 2023। 31 दिसंबर 2023 तक हिमाचल प्रदेश में कितने हेक्टेयर क्षेत्र संरक्षित पुष्प उत्पादन के अंतर्गत है? इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि प्रोटेक्टेड फ्लावर प्रोडक्शन के अंतर्गत जो है वो कितने हेक्टेयर ऑफ एरिया रखा गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 93.60 हेक्टेयर। अगला है क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ पर पूछा गया है how many farmers cooperative societies are working to produce and market flowers in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में कितनी किसान सहकारी समितियां फूलों के उत्पादन एवं विपणन हेतु कार्य कर रही है? इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है मार्केट फ्लावर से रिलेटेड कितनी कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है वो काम कर रही है। तो इसका right answer option number C 10। अगला है question number 12, how much funding was allocated to field functionaries under the anti hail net scheme to safeguard fruits crop against hail storms. फलों की फसलों की ओलावृष्टि से बचाने के लिए एंटी हेल नेट्स योजना के तहत फील्ड पदाधिकारियों को कितनी धनराशि आवंटित की गई थी? इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि एंटी हेल नेट स्कीम के अंतर्गत कितने फील्ड फंक्शनरीज के लिए कितनी फंडिंग एलोकेट की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 14.95 करोड़। अगला है question number 13, how many controlled atmosphere stores are operated by HPMC in the apple growing area of district Shimla. इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि एचपीएमसी के द्वारा शिमला डिस्ट्रिक्ट में कितने सीए स्टोर्स ऑपरेट किए जा रहे हैं। तो टोटल आपने याद रखने हैं कितने सीए स्टोर्स है, 6। Right answer is option number C. कहाँ पर है ये भी आप देख सकते हैं, जरोल टिक्कर जो कि आपको कोटगढ़ में देखने को मिलेगा, गुम्मा कोटखाई ओडी में है, ठीक है, कुमारसेन में, रोडू में आपको देखने को मिलता है, पतली कुहल में आपको देखने को मिलता है और एक परमाणु में आपको देखने को मिलता है। इस तरह से टोटल कितने हैं, 6। Next question is 14, what is the total storage capacity of all the CA stores operated by HPMC in the apple growing area of district Shimla. इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि एचपीएमसी आपको पता है कि शिमला डिस्ट्रिक्ट में कितने सीए स्टोर्स को ऑपरेट कर रहा है, 6। अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि उनकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है उन 6 सीए स्टोर्स की वो कितनी है, तो टोटल कैपेसिटी कितनी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 6380 मैट्रिक टन। अगला है क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पर आपसे पूछा गया है what is the production capacity of apple juice concentrated per year at the newly established processing unit at Parala. इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि पराला में जो प्रोसेसिंग यूनिट सेटअप किया गया है वहाँ पर एप्पल जूस टोटल कैपेसिटी है प्रोडक्शन की वो कितनी है। तो इसका right answer option number A 18,000 metric ton. देखो एचपीएमसी की कितनी है टोटल, प्रीवियस क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था 6,380, और इस क्वेश्चन में आपसे पूछी गई है पराला प्रोसेसिंग यूनिट की, तो पराला की टोटल कैपेसिटी कितनी है 18,000 metric ton. Next is question number 16, how many metric tons of honey were produced under the bee keeping programme for financial year 2022-23 in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में वित्त वर्ष 2022-23 के लिए मधुमक्खी पालन कार्यक्रम के तहत कितने मैट्रिक टन शहद का उत्पादन किया गया था? यहाँ पर आपसे 2022 और 23 का डाटा पूछा गया है कि 2022-23 के लिए बी कीपिंग प्रोग्राम के तहत कितने मैट्रिक टन हनी प्रोडक्शन किया गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दो हज़ार एक सौ चौबीस point zero two metric ton. तो ये डाटा आपने ज़रूर याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 17 फिर से यहाँ पे रिपीट हो गया है कि पराला मंडी में जो प्रोसेसिंग यूनिट है वहाँ पर एप्पल जूस की कितनी प्रोडक्शन की जाती है, तो 18,000 मैट्रिक टन। अगला है question number 18, how much funding has been allocated to field functionaries under the Mukhyamantri kiwi Protsahan Yojana for financial year 2023-24। यहाँ पर देखो आपसे क्या पूछा गया है कि मुख्यमंत्री कीवी प्रोत्साहन योजना के तहत फील्ड फंक्शनरीज के लिए कितनी फंडिंग एलोकेट की गई है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1 करोड़। और इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन हमने एंटी हेल नेट का भी डिस्कस किया था कि एंटी हेल नेट जो स्कीम थी उसमें जो फील्ड फंक्शनरीज है उनके लिए कितनी फंडिंग हमने देखी थी, 14.95 करोड़। तो ये दोनों आपने एक साथ याद रख लेने हैं, ठीक है। एंटी हेल के लिए कितनी फंडिंग है और दूसरा आपने याद रखना है कि मुख्यमंत्री कीवी प्रोत्साहन योजना के लिए कितनी फंडिंग एलोकेट की गई है, 1 करोड़। अगला है question number 19, what portion of the allocated funding has been utilised till 31 December 2023 under the Mukhyamantri kiwi Protsahan Yojana. देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो मुख्यमंत्री कीवी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत फील्ड फंक्शनरीज के लिए जो फंडिंग एलोकेट की गई थी उसमें से कितना यूटिलाइज हो चुका है, तो कितना यूटिलाइज हुआ है, 20 लाख, और फंडिंग कितने की थी, 1 करोड़। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है question number 20, how many farmers have, have benefited from Mukhyamantri kiwi Protsahan Yojana up to 31 December 2023। 31 दिसंबर 2023 तक मुख्यमंत्री कीवी प्रोत्साहन योजना से कितने किसानों को लाभ हुआ है, तो कितने फार्मर्स को इससे बेनिफिट पहुंचा है, 12 फार्मर्स। अगला है question number 21, what is the total area covered under the Mukhyamantri kiwi Protsahan Yojana up to 31 December 2023। 31 दिसंबर 2023 तक मुख्यमंत्री कीवी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत कुल कितना क्षेत्र शामिल है, तो कितना एरिया कवर है, 2 hectare. Right answer is option number B. अगला है question number 22, how many farmers in the state have benefited from anti hail net scheme up to 31 December 2023। Anti hail net scheme के अंतर्गत कितने फार्मर्स को लाभ पहुंचा है, 566। अगला है 23, what is the percentage of funds spend out of the allocated amount for anti hail nets scheme as of 31 December 2023। इस क्वेश्चन में देखो क्या पूछा गया है कि हमने बात की थी कि एंटी हेल नेट स्कीम के अंतर्गत जो फील्ड फंक्शनरीज है उनके लिए कितनी फंडिंग एलोकेट की थी, 14.95 करोड़।
अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि यूटिलाइज कितना परसेंट हुआ है, तो यूटिलाइज हुआ है उसका सत्तर परसेंट। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी। तो ये था आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। इस तरह से हमने चैप्टर नंबर जो सिक्स है एग्रीकल्चर एंड Horticulture, उसको भी हमने सक्सेसफुली कंप्लीट किया। अब इस चैप्टर से सिर्फ स्कीम्स बचती है, उनको मैं अलग वीडियो लेक्चर में लेकर आऊँगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आप हमारे Telegram channel से भी ज़रूर जुड़ें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.